लिखिल या एक डिलिख हेलो स्वागती मैं ने पिर से आप लोग लिख बहुतas लेकर आच गरम टोर आज यूम धारे और रिए को एक लिमिंट और बशेbinid अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में ये बैल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे लेटिस वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए पहले गबर की बात करते हैं यहाँ पे सबसे ताजा और गर्मा गरम खबर से मतलब आज की सबसे होट टॉपिक वाली न्यूज वो ये है कि रियल मी 2 यहाँ पे फाइनली इसकी ओफिशल पोश्टर जो वो सामने आ चुकी है कमपनी की तरफ से उनकी ओफिशल वेबसाइट प आपको पीछी वही सेम डायमंड कट वाला जो वो बैक मिल रहा है हम चाते देखे वैसी है क्योंकि काफी प्रीमियम लगता है और आपको फिंगर पिंट स्कैनर भी पीछी की तरफ जो वो दिखाए दे रहा है प्राइसिंग डीटिल सामने नहीं आई है रिमेनिक स्पेक्स तो यहाँ पर बात करते हैं मैं आपको जैसे कि कल इसके बारे में बताया तो आपको पता ही होगा और यह है जियोफोन 2 के बारे में जियोफोन 2 जो उनके official website पर जो वो sale पर गया था आज दुपर के 12 बज़े तो मुझे पता है कि majority of दो लोग को नहीं मिला होगा तो जिन ल पक लेंगा आएगा इसकी बेंबॉक्सिंग आपको मिल जाएगी तो यहाँ पर शाओमी का जो पकिया है मैं अभी फिलाल के लिए पोको नहीं बोलूँगा मैं इसको पकिया बोलूगा वारे इंडिन लेंगवज में जैसे मोलते हैं यह पकिया यह घोटिया तो वही है शा अगस को यह इंडिया में लाँच होगा मैं एक डेडिकरेट वीडियो पे कल तक बनाऊंगा सारी जानकर इस पर आपको देने की प्लानिंग कर रहा हो तो कल तक का वेट के लिए तब तक के लिए आप बोल सकते हैं पकिया या फिल गोटिया तो ओपो होगा शाह है यह होग फोन्स में ही आएगा जिनके हाडवेर काफी लोते लेकिन एंड्रोइड नाइन पाई गो एडिशन के अंदर आप लोको 500 जीभी अभी जो फ्री स्टोरेज एडिशनली मिलेगी क्योंकि उसको ऐसा ऑप्टिमाइस किया गया है साथ में आपको बूट टाइम इसमें जो वो तो यहाँ पे लेनवो की तरफ से ख़वर आड़ी है और लेनवो का यहाँ पे एक स्नापडेगन का 850 वाला जो वो लेप्टॉप जो यहाँ पे गीक बेंच पर देखा गया है जी हाँ अगर आपको नहीं पता है तो कंप्यूटेक्स 2018 का इवेंट था वहाँ पे कॉलकॉम अपने स्नापडेगन की 850 वाले प्रोसेसर को अनॉंस किया था जो यहाँ पे सिर्फ डेडिकेटिटी ऑल्वेस कनेक्टेट पीसी के लिए होते है जिसमें आपको विंडोस 10 देखने को मिलता है 4G का सपोर्ट लेके आता है जैसी कि पहले आपको स्नापडेगन 835 वाले जो अगर आता है तो बहुत ही मजा है कि ऐसे लेप्टॉप को यूज करने के लिए प्राइस क्या होता है क्या होता है जो भी होता है आपको आने वाले समय में पता चल जाएगा तो यहाँ पे TSMC की तरफ से बहुत इंटरेश्टिंग खावर आडियो और बताया दार है कि यहा उन्हें 20 बिलियन डॉलर का जो खर्चा किया था जो 7NM से भी बहुत जादा पावफुल और बैटरी एफिशिन होगा लेकिन अब यहाँ पे एक और ख़पर है दियो बताया दार है कि उन्हें और यहाँ पे 19 बिलियन डॉलर का जो खर्चा कर दिया एक नई फेक्टरी यह यहाँ पे जो वहाँ पे जो ओपन करिये जिसके अंदर 3NM वाले प्रोसेसर के बर जो काम चल रहा है जी हाँ और यह जो यहाँ पर बताया जाले कि जो 5NM वाले प्रोसेसर है वह 2019 से स्टार्ट होगे 2020 तक जो वह अवेलेबल हो जाएगे और यह यहाँ पे 2022 तक का जो अव अभी से काम यहां पर शूरू कर दिया है तो देख दा कई तो जाते ना कि यार इसमें क्या है इसमें क्या नहीं है इसमें इत्मा पावर है कि नहीं है अब कुल पेड को हुआ गया मुझे समस्तानी एक टाइम था 9000 पे में कुल पेड, Note 3, Fingerprint, Scanner, 3GB RAM के साथ में लांच किया था क्या चलता था ओफोन, Market जो offline में कमपनी घुसरी है ना वो अपनी लेवल को यहां पे खतम करें जिसी की मोटरल है मैं यही request करता कमपनी सी कि अच्छे से online में आओ, अच्छे अच्छे फोन दो ने तो आप लोग इंडिया से बहुत ही जल्दी जो वो निकल सकते हैं तो यहां पे WhatsApp की तरफ से खबर आ रही है और यहां पे रिसेंटली बताया दा रहे है कि WhatsApp के अंदर जो आपको Google Drive का जो वो बैकप मिलता था, जो आप बैकप करते थे वो आपको official Google Drive का storage इस्तेमाल नहीं करेगा बलकि अलग से एक storage मिलेगा जो WhatsApp का backup specially उसके ने जो वो जाएगा तो इसका मतलब यह है कि Google Drive आपका इस्तेमाल नहीं होगा WhatsApp के backup के लिए बलकि अलग से storage यहां पे इस्तेमाल होगा और वही जो specifications लीक हुई थी 6.3 इंच के आपको एक Full HD Plus की डिस्पे मिलती है उपर एक चोटा सा आपको एक कैमेरे का cut-out मिलता है 25MP की selfie है 16MP 2MP का आपको dual rear-facing camera मिलता है आपको सारे ती नजार में इसकी वेटरी मिलती है SuperVOOC technology वाले fast charge के साथ में आता है इसके इंदर आप लोगो क्या मिलता है तो 6GB की RAM, 64GB की storage मिलती है और 4GB वाला भी variant आपको देखने को मिलेगा तो यह आपको क्या लगता है कि price कैसी रखी गई इंडिया में जो F9 Pro बनके आ रहा है क्या price में आता है तो यहां पर JBL ने इंडिया के दर अपना Extreme 2 करके एक Bluetooth speaker जो वो launch कर दिया है और इसकी जो pricing रखी गई है वो है यहां पर 21,999 की 22,000 रुपे का आपको यह Bluetooth speaker मिलता है जो काफी rugged सा है आपको यहां पर IPX7 rated मिलता है आपको waterproof, dustproof वगएरा वगएरा की चीज़े जो वो देखने को मिलती है इसके अंदर यहां पर बताया है कि 10,000 रुपे की बैटरी जो 15 घंटे का आपको यहां पर बैक आप मिलेगा प्लस आपको 3D, base, sound वगएरा वगएरा की features वो तो आपको full proof मिलेगा उसमें टेंशन है लेकिन 22,000 रुपे मेरे साब से बहुत ही ज़्यादा है हम तो यहां पर ज़्यादा तक 3,000-4,000 रुपे इस speaker पर खरचा करते है Bluetooth वगएरा के तो अगर आपको भी इंटरेश्ट है आपको ज़्यादा इस्तमाल कर रहा है इंडिया के अंदर और अब यहां पर उसके साथ ने wireless charger pad और wireless charger duo जो globally announced हुआ था जो duo है मैं उसकी बात कर रहा है वो इंडिया में list हो चुका है officially उसकी pricing यहां पर सामने आ चुकी है wireless charger duo की जो price है वो 6,000 रुपे की है जिसमें आप एक time पे अपने smartphone को और smartwatch को जो simultaneously charge कर सकते हैं और जो wireless charger pad है जो QI certified wireless charger है जिसमें आपको gear sport S3 वगरा भी जो वो आपको मिलता है यह 35,000 रुपे की इसकी प्राइस रखी गई है अगर आपको यह वाली चीजों में भी interest है तो आप जाके इसको additionally purchase कर सकते हैं note net के unboxing आपको 2-3 दिन में मिल जाएगी मेरे पास आरे वाला है वह आप उसके लिए वेट करिए क्या आपको यहाँ पर पता है कि France के अंदर पंचियों को जो वो training दी जा रहे है यानि कि जो क्रो होते हैं जो कवे होते हैं वहाँ पर ऐसे 6 ऐसे कवे हैं France के अंदर जो एक जगा है वहाँ पर लोग रास्ते में जब चलते तो सिगरेट का खचरा या जो भी छोटा मटा कचरा जो जमीन भी फेकते हैं तो वह पंची उस इलाके में जब रहते हैं तो वह जाते बरावर से कचरे को ऊटाते हैं और डिब में जाके जो बहो डाल दे कि प्समाली